तो दोस्तों देख सकते हैं स्पून के अंदर जो है MI Account Lock है तिस MI Account Lock को किस तरह से आपको reset करना है किस तरह से इसको bypass करना है तो मैं आपको step by step बताने बाला हूं तो इस वीडियो को last time देखते रहें तो देख सकते हैं यहां पर यह जो है इसका password है वो महांग रहा है तो फिलाल इसका model MI6A है तो मैंने आपको hard reset करके भी बताया था किस तरह से करना है तो दोस्ते इस वीडियो में आपको सिर्फ Redmi 6 & 6A का MI Account Lock है उसको किस तरह से reset करते हैं वो बताने वाले तो यह सब कुछ step by step होने वाला है तो आपको पूरा वीडियो देखना है और आपको कोई भी confusion न बाइपास कर सकते हैं तो इसको अगर आप Google पर जाके simply search करेंगे तो यहां पर MI6 दिगाएगा ओके तो यह 6A है तो पिलाल आपको किस तरह से करना है वो तो मैं आपको बताऊंगा तो मैंने बहुत कोशिश किया यहां पर बाइपास करने की तो यह नहीं हुआ ठीके तो यह 6A है तो अगर आपके बाद 6A है या फिर 6A है आपको दोनों पर यह आपको करना है तो सबसे पहले मैंने इस phone को यहां पर पाउर आप करने के कोशिश किया लेकिन यह आप नहीं हो रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा इस phone को आपको खोल लेना है यहां पर मैंने अभूले मापन डाउन को प्रेस करके यहाँ मैंने त्राइ च्छा तो यह नहीं हुआ तो मेने आपको बताने के लिए सब कुछ दिखा रहा हूं अगे तो दोस्तों आपको सुर्फ आपको इस फोन को सब सी पहले इस बैक पैनल को खोलना है तो मैंने यहाँ पर देख सकते है टाइम सेब होंने के लिए तो मैं आपको दिखाने के लिए हैंपर मैं जैसे जैसे पाटरी को डिस किया तो बैटरी हमारा डिसकरनेक्ट ही है सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैं इसम让 कर रहा हूं तो दोस्तों में आपको फिट से एक बात दिखा दिता हूँ, यहां पर देख सकते हैं, यहां पर यह मना बैट्री डिसकनेक्ट है, इस बात कम द्यान रकेज़ें, तो आपको पॉब्लम आ सकता है, इसलिए मैंने आपको दिखा दिया, इसको किस तरह से करना है, दो बार मैंने इसको दिखाया, तो फिलाल आपको इसी तरह से करना है, मैंने जैसे जैसे किया, आप बैटरी को डिसकनेक्ट भी नहीं करेंगे, तो भी हो जाएगा, लेकिन आप आपको फोन को एक बार आप करना होगा तो इसलिए बैटरी को डिसक्राइट करना होगा तो आप बैटरी डिसक्राइट करके रख दीजिए उसके बाद आगे का पॉसेस किया है PC के स्कून पर चल के आपको दिखाएंगे हम step by step तो दोस्तों इस वीडियो को कर देना है लाइक चैनल को करना है सब्सक्राइब तो सबसे पहले यह जो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में दे दूँगा तो मैंने डिवाइस मनेजर को यहां पर खोल लिया है तो यह सारा सौप्टियर जो यह MTK का MCT टूल है इसका भी लिंक मैं आपको दे दूँगा यहां पर मैंने डिवाइस मनेजर को भी खोल लिया है ओके इसको मैं मिनिमाइज करता हूं उसके बाद यह टूल का लिंक मैं आपको दे दूँगा यहां पर यह सारा टूल का तो एक्स्ट्राक कर लिया है ओके तो यहां पर देख सकते हैं इसके अंदर फ्लाश पर आना है उस फोल्डर को अपनी जो एक्स्ट्राक क्या था उसके अंदर जाना है उसके बाद एम्टी के टूल के यहां पर यहां पर यहां पर जाना है उसके बाद फ्लाश टूल के अंदर जाना है इतना सा काम आपको करना है उसके बाद आपको फॉर्मेट में आना है य आपको इसी फोल्ड यह बैक करेंगे यहां पर बैक करने के बाद देख सकते हैं यहां पर एक दिया गया है तो सिंपली आम यहां पर इसको कॉपी करते हैं कॉपी करने के बाद आपको यहां पर प्रidamente आपको प्रफेया पर करता है चकेशा कього सुखुकर से ऐने डिद्रेक उपसकी कीजिए किया संदौ से नहीं breast चस्केश्य very , तुद्राइथ टुद्राइब के ते यहां चाहिए इन प्रफिजन के नहींء तो तो फिलाल मैं पहले बाला को copy किया, यहाँ पे इसको paste किया, okay, paste करने के बाद यहाँ पे हो चुका है, उसके बाद second बाला को मैं यहाँ से delete कर देता हूँ, उसके बाद यहाँ पे इसको copy कर लेना है, इसके बाद यहाँ पे paste कर देना है, इतना सा काम आपको करना है, उसके बा इसको किया है तो मैं यहां पर देख सकते हैं इसको run किया था तो हमको सब कुछ पता है लेकिन मैं सिर्फ यहां पर आपको सिखाने के लिए कर रहा हूं यहां पर देखिए बाइपास के उपर क्लिक करूंगा यहां पर कुछ भी आपको auto पर रहने देना है उसके बाद के उपर क्लिक करना है तो देख सकते हैं यहां पर इंस्टॉल डाइबर बता रहा है तो फोन को मैंने बैटरी कनेक्टर को डिसकानेट करके रखा था उसके बाद यहां पर में इसको यूएसबी को लगाऊंगा तो एक ही बार में हमारा फोन यहां पर कनेक्ट हो चुगा है M.T.K का Diver अगर आपका इंस्टॉल नहीं है, लीप Diver इंस्टॉल नहीं है, तो इसको इंस्टॉल कर लीजे, हो जाएगा, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, Option पर जाना है, चूज के ओपर क्लिक करना है, उसके बाद connection में चले आना है, यहां पर आपको यहां पर इ तो मैंने battery connector को यहां पर लगा लिया था, उसके बाद इसको on करेंगे हम, तो इसको on करने के बाद देख सकते हैं, यहां पर अटक के रहेगा, तो यहां पर थोड़ा सा time लगेगा, दोस्तो आपको थोड़ा सा wait करना है, तो दोस्तो 6a & 6 का आपको मनें बता दिया किस तरह स तो FRP बहुत इसका simple है दोस्तों आपको FRP bypass किस तरह से करना है वो भी मैं आपको next वीडियो मना के दे दूँगा अगर आपको नहीं पता है तो आपको लाइक कर देना है चानल को करना है सब्सक्राइब ओके आपको अगर कुछ पता नहीं आ रहा है तो comment box में बता दीजिए उसका वीडियो में details में लेकर आ जाओंगा तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा phone यहाँ पर open हो चुका है अब जो my account lock है वो पूरी तरह से यहाँ पर खतम हो चुका है सिर्फ आपको यहाँ पर इस phone के अंदर फर्प लॉक लग सकता है तो अगर आता है तो फर्प का वीडियो में बना दूंगा मैं तो दोस्तों आपको सिर्फ इस वीडियो को लाइक करना है अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना है अगर आपको कुछ को मैं आपको पूरा कुछ बता दूंगा ओके तो दोस्तों आपको क्या करना है इस वीडियो को शेयर करना है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और प्लीज़ चैनल पो अअनलonna कर लेना है लुग यह आपको जैसरे हैं ना सब कुछ करता हूं आप वीडियो को इस फिट ब करें पूरा कुछ मैंने डिटियल्स में बता दिया है दोस्तों सिर्प अपको देख लेना है तो आपको इस बशा कि तो दोस्तों देख सेक थे इस पून के इंदर जो है पुराना वहला जी मंग रहा है इसका मतलब है इसमें फर्पी लॉक लगा हुआ है तो इसको किस तरह से बाइपास करते हैं नेक्स वीडियो आ जाएगा इस टॉपिक के ऊपर तो इस चैनल के साथ जूप जाएए चैनल को सब्सक्राइब करके बें लाइकन को प्रेस कर लिजे मिलते हैं नेक्स ये जो में तक तेकले बीडियो दिंगे म्लें बहुत बहुत था है